हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि google photos में यदि आप free up space कर देते हैं तो आपके मोबाइल से जो भी फ़ोटो वीडियो delete हो जाती हैं तो उन्हें आप recover कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप photos के ऑप्शन को ओपन कर लेते हो और यहाँ पर अपने photos पर ऊपर साइड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी मेल आईडी आप डाल के रखते हो यहाँ पर वही शो करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे free up space है। ये free up space का मतलब क्या होता है और इसे करने के बाद आपकी जो मोबाइल के gallery की फ़ोटो delete हो जाती हैं तो आप उन्हें वापस कैसे ला सकते हैं और ये फ़ोटो होती कहाँ पे है एक्चुअली, ये भी चीज़ आज आपको देखने और जानने को मिल जाएगी और आप बहुत आसान स्टेप पर अपनी फ़ोटो वीडियोस को recover कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं free up space पर हम जैसे क्लिक करते हैं तो you are ready to free up space. Actually में ये अभी आ रहा है कि free up space करिए तेरह एम बी। अब तेरह M B free up space करने के लिए क्यों आ रहा है दोस्तों, मैं आपको बता दूं पहले इस चीज़ को, तभी आपको आगे की प्रोसेस समझ में आएगी और आप समझ पाओगे कि हम अपनी फ़ोटो वीडियो को ला कैसे सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आप यहाँ पर जैसे हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है ना, यहाँ पर इन फो-, तीन फ़ोटो जो दिख रही हैं दोस्तों, ये तीन फ़ोटो का बैकअप हमने ले लिया है। यानी जो फ़ोटो वीडियो का हमने बैकअप ले लिया है, अगर हम इन्हें free up space कर देते हैं तो free up space करने से क्या होगा कि ये हमारे स्पेस को खाली कर देंगी, हमारे मोबाइल के जो स्पेस है यानी कि मेमोरी कार्ड को खाली करेंगे। और मेमोरी कार्ड को स्पेस को खाली करेगा अगर, तो gallery की जो फ़ोटो है आपकी वो भी delete हो जाती हैं। यानी कि अगर ये तीन फ़ोटो gallery में भी होती हैं दोस्तों, मैंने इनको google photos में बैकअप ले लिया है, ठीक है, तो ये gallery से delete हो जाएंगी। बट दोस्तों ये फ़ोटो फिर google photos में आप कहाँ पाओगे और कहाँ पर होती हैं, और यदि आपकी gallery से भी फ़ोटो delete हो गई है तो फिर आप उस फ़ोटो को लाओगे कैसे, इस प्रोसेस को मैं आपको कंप्लीट करके प्रैक्टिकली अभी दिखाऊंगा ताकि आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम ना हो। जब आप कर रहे हो recover तो आपको प्रॉब्लम ना हो और आप उन्हें आसानी से recover कर लो। दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं इसको पहले तो मैं delete कर देता हूँ और यहाँ पर शुरू से प्रोसेस आ जाएगा, फिर मैं आपको दिखाऊँगा। देखिए यहाँ पर मैं इसको डन कर देता हूँ। अब मैं जाऊँगा अगर free up space में, अगर मैं अब जाता हूँ free up space में तो नथिंग टू फ्री अप, तो दोस्तों यहाँ पर कुछ भी फ्री अप करने के लिए नहीं है, ठीक है ना। अब चलिए मैं प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ आपको कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है और आप इन्हें कैसे वापस ला सकते हैं। तो देखिए मैं इसको जैसे यहाँ से कट कर देता हूँ और यहाँ पर दोस्तों यस्टरडे की photos हैं, जो कल की कुछ photos हैं, हम इनके स्क्रीनशॉट लिए थे और स्क्रीनशॉट का इनका हम बैकअप लेने वाले हैं, ठीक है ना। इनका बैकअप लेने के लिए यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर तीनों क्लिक करेंगे, तीन फोटो आप ध्यान रखिएगा। और स्टडी की जो ये फ़ोटो है इनको ध्यान देने से पहले दोस्तों आप चलिए बाहर आ जाते हैं। पहले हम बाहर आ जाते हैं, जो स्टडी की फ़ोटो है वो तीन जो है फ़ोटो वो यहाँ पर gallery में आपके कहाँ पर है ये भी देख लीजिए। तो यहाँ पर आप आएंगे और चलिए हम आपको चलते हैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट पे है, स्क्रीनशॉट की फ़ोटो है, तो स्क्रीनशॉट है कहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट है ये, तो एक दो तीन, ये तीन फ़ोटो ही शुरू की दिखा रही हैं, बाकी यहाँ के और photos हैं जो कि आपको नहीं शो कर रहे हैं क्योंकि स्टडी में हमने तीन फ़ोटो का स्क्रीनशॉट लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टडी की तीन स्क्रीनशॉट है, बाकी की जो प्रीवियस स्क्रीनशॉट वो अलग दिन में लिया गया है तो अलग दिन में है।
अब इनका जो है मैं बैकअप लेने वाला हूँ और जैसे ही बैकअप ले लूँगा दोस्तों तो देखिएगा अभी free up space में मैंने आपको दिखाया कि nothing to free up space है ना, लेकिन जैसे ही मैं इनका बैकअप लूँगा तो तीन फ़ोटो की जितनी एमबी होगी तो वो एमबी आपको फ्री करने के लिए दे देगा। यानी कि अब ये तीन स्क्रीनशॉट मैं आपको gallery में चल के दिखाऊंगा। जैसे इनका बैकअप मैं लेता हूँ तो gallery में ये फ़ोटो होती हैं तब तक, और जैसे मैं इसको free up space यहाँ से कर दूंगा तो gallery से हट जाएंगी। और फिर आप google photos में इन फ़ोटो को पाओगे कहाँ से और कैसे इनको recover करोगे, फिर से gallery में कैसे लाओगे, ये प्रोसेस आपको कंप्लीट सीखने को मिलेगी और आप बहुत आसानी से कर पाओगे। तो चलिए मैं पहले इनका बैकअप ले लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अपलोडिंग तीन आइटम चालू हो गई अपलोड होना, और यहाँ पर देख सकते हैं, और मैं विथ प्रैक्टिकली मैं आपको दिखा रहा हूँ इसको करके, ताकि आपको जब recover कर रहे हो तो आपको प्रॉब्लम ना आए, है ना। तो जैसे ही मैं इसको बैकअप कर लूँगा तो ये तब तक तो gallery में रहेंगे, और gallery में भी आपको दिखा दूंगा कि gallery में है, लेकिन जैसे ही मैं free up space करूंगा फिर मैं उसके बाद आपको gallery में ले चलूँगा तो gallery में ये हट जाएंगे, मतलब वहाँ से भी हट जाती हैं, लेकिन ये google photos में होती हैं। तो google photos में कहाँ पर होती हैं, और यदि आपने free up space कर दिया है और आपकी gallery की फ़ोटो delete हो गई है तो आप google photos से कहाँ से recover कर पाओगे, यही चीज़ आज आपको देखने को मिलेगी। और दोस्तों आप बहुत ही आसानी से कर भी पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर बैकअप कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख चुका है कि क्लियर the clutter. तो हमारा बैकअप जो है कंप्लीट हो गया। अब चलिए हम इसको अपने gallery में चलकर देख लेते हैं। तो gallery में आएंगे, देख सकते हैं अभी भी ये तीन फ़ोटो हैं, है ना। अब ये तीन फ़ोटो हैं, लेकिन अब हम जैसे ही free up space करने जा रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन photos हैं, इनका हम free up space करेंगे तो फिर gallery में चलकर चेक कराएंगे आपको, तो वहाँ से ये फ़ोटो हट जाती हैं। देख सकते हैं इसको अब free up space करने के लिए फिर से आ चुका है। अभी मैंने आपको जस्ट कुछ समय पहले ही दिखाया था कि यहाँ से free up space करने के लिए नहीं आ रहा था, लेकिन आप जैसे ही बैकअप ले लेते हो तो ये free up space करने के लिए फिर आ जाता है, क्योंकि अब आप इतनी जगह को फ्री कर सकते हो, अपने मोबाइल की इतनी जगह फ्री कर सकते हो, है ना। जितने एमबी आपने यहाँ पर बैकअप ले लिया है तो उसको फ्री कर सकते हो आराम से। इसका मतलब सीधा से यही होता है कि आपकी gallery से वो फ़ोटो हट जाएंगी, तभी तो मोबाइल का स्पेस खाली होगा। तो हम यहाँ पर फ्री अप कर देंगे। जैसे यहाँ पर अलाउ करते हैं तो आप देखेंगे कि जैसे यहाँ पे ये हट जाएंगी, चीज़ें delete हो जाएंगी। तो यहाँ पर मैं डन करता हूँ जैसे ही, तो ये photos यहाँ पर तो हैं, देख सकते हैं यहाँ पर हैं, ठीक है ना, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों अब आप आएंगे gallery में। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं स्क्रीनशॉट के ही फोल्डर में आया हूँ और यहाँ पर ये सारी चीज़ें delete हो चुकी हैं, तीनों फ़ोटो delete हो चुकी हैं ना। तो आप बैक कर लेंगे, स्क्रीनशॉट को फिर से ओपन कर लेंगे, देख लेंगे तो नहीं आ रही हैं। तो मतलब कि आप स्क्रीनशॉट में तो नहीं है, आप फोल्डर में नहीं है, बट आपके यहाँ photos के ऑप्शन पर है वो फ़ोटो। तो दोस्तों यही है मेन मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि आप जब free up space कर देते हो तो आपकी gallery से फ़ोटो delete तो हो गई हैं, बट यहाँ पर आपकी होती हैं। अब ये फ़ोटो यदि आपको नहीं मिल रही हैं तो कहाँ पर देखना है, इसी चीज़ मैं अभी आपको बताऊँगा। लेकिन उससे पहले आप इनको डाउनलोड करके ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर इस फोटो पर क्लिक करना होता है।
फ़ोटो पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे आप थ्री लाइन पर क्लिक कर सकते हैं और डाउनलोड के ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जैसे ही यहाँ से डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, ये डाउनलोड होना चालू हो गया है।
फ़ोटो gallery से तो हट गई हैं, बट यहाँ पर आपके google photos पर होती हैं। यहाँ पे होम स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये हैं, ठीक है ना, क्योंकि हमने इसका बैकअप ले लिया है। अब दोस्तों यदि आप इनको फिर से ले जाना चाहते हैं gallery में तो उसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना होगा और डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ये फोटो फिर आपकी gallery में चली जाएगी। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने gallery में इस फोटो को ले जा सकते हैं। दोस्तों यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक एक करके करें डाउनलोड, तो ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए, क्योंकि इससे आपको जो है प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप थ्री लाइन पर क्लिक करते हैं तो डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा बहुत आसानी से, है ना। तो आप इन्हें gallery में इस तरह से ले जा सकते हैं। दोस्तों यदि आपको अब पता करना है कि आपके इन फ़ोटो का बैकअप हुआ है या नहीं हुआ है, यदि हम free up space करते हैं तो हमारी कौन फ़ोटो delete होगी। दोस्तों सिंपल सी बात है, यदि इस फ़ोटो पर मैं क्लिक करता हूँ और इस फ़ोटो में आप देख सकते हैं यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देख सकते हैं अपलोडिंग चालू हो गई। अगर यहाँ पे इस अपलोड का ऑप्शन नहीं आएगा तो मतलब कि ये फ़ोटो का बैकअप हो चुका है, इस फ़ोटो का बैकअप हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे अगर अपलोड का ऑप्शन अभी भी आ रहा है तो बैकअप नहीं हुआ है। तो यदि आप free up space करेंगे तो ये फ़ोटो delete नहीं होगी, और अगर free up space करेंगे तो ये फ़ोटो delete हो मतलब gallery से हो जाएगी, क्योंकि इसका बैकअप हो चुका है दोस्तों। तो जिस फ़ोटो का बैकअप हो जाता है वही फ़ोटो gallery से delete हो जाती है यदि आप free up space करते हैं तो। और जिन फ़ोटो का बैकअप हो चुका होता है दोस्तों, तो यदि आपको लाना है gallery में तो उसके लिए आपको सिंपली मैंने प्रोसेस बता दी किस तरह से आप फिर से gallery में डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप gallery में ले जा सकते हैं। यहाँ से यदि आप कोई फ़ोटो यदि free up space की वजह से आपकी हट गई है तो, तो इस तरह से आप free up space के थ्रू जो आपकी फ़ोटो delete होती हैं तो उन्हें आप बहुत आसानी से फिर से gallery में ले जा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये photos के ऑप्शन में आप जो है बैकअप लेते हो तो वही फ़ोटो आप जो है delete कर सकते हैं free up space के थ्रू आप gallery से, और वो फ़ोटो का बैकअप बन जाता है, एक कॉपी बन जाती है आपके google photos में। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा। Thank you channel visit करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि video pasand aata है तो प्लीज़ दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि वो भी इन्फॉर्मेशन गेट कर सकें। और टेक्नोलॉजी से रिगार्डिंग किसी भी तरह से अपडेट चाहिए तो आप मुझे comment करके बताइए। किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए। प्रकाश बाजी जीरो एट सेवन हमारी आईडी है। धन्यवाद चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।